आज मैं लाई हूँ आप लोगों के लिए हमारे खोरठा के क्वेश्चंस और ये जितने भी क्वेश्चंस हैं आपको हमारे डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएंगी। तो आइए हम शुरू करते हैं। नदिक भींजल बालुक हटाइकें पानी संगरवल जाहे, ओइसन गाढ़ा की कहल जाहे? तो वैसे गाढ़ा को क्या कहा जाता है? तो उसे चुइयाँ कहा जाता है। क्या कहा जाता है? चुइयाँ, ठीक है। चुगलखोर के खोरठा कहल जाहे। चुगलखोर के खोरठा में क्या कहा जाता है? कुटना, ठीक है। ऊ हरनठ भई गेल एकर में हिंदी माने भेतै। इसमें हिंदी का मतलब क्या, हिंदी क्या हो जाएगा? इसका हिंदी हो जाएगा हमारा वह बहुत परेशान हो गया। अगला प्रश्न है, ऊ खोरठा पढ़े ना जाने एकर में ना की लागे? इसमें जो ना है वो कौन सा है, वो क्या लग रहा है? तो वो है हमारा अव्यय। क्या है? अव्यय। गांगजोरिया पदें कौन समास है? गांगजोरिया जो है वो कौन सा समास है? तो वो है हमारा तत्पुरुष समास, ठीक है। कुकुरपेटा पदें कौन समास है? कुकुरपेटा पदें जो है वो कौन सा समास है? तो वो हमारा कर्मधारय समास है। दोस्तों, हमारे Suman Classes में मैथ्स के, जीके, जीएस, खोरठा की क्लासेस करवाई जाती हैं और ये क्लासेस ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों में चलाई जाती हैं। तो आप क्लासेस करने के लिए दिए गए नंबर पे संपर्क कर सकते हैं। गुमनमुँहा पदें कौन समास है? जो गुमनमुँहा पदें है वो कौन सा समास है? तो वो कर्मधारय है। जाओ जिनगनी कौन समास है? तो जाओ जिनगी कौन सा समास है? तो वो है अव्ययी। भौल गोड़ी कौन समास है? जो भौल गोड़ी है वो कौन सा समास है? तो वो है हमारा कर्मधारय। पंचफोरन शब्द कौन समास है? तो पंचफोरन जो है वो कौन सा समास है? तो वो है द्विगु। घरे घरे भूलल भुलई बाकी घरे कौन समास हुई? तो ये जो है वो कौन सा समास है बताइए? तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर D, यानी अव्ययीभाव, ठीक है। अंठेरी पदें कौन समास है? अंठेरी पदें वो कौन सा समास है? तो वो है अव्ययीभाव। निफिकरा शब्द कौन समास है? निफिकरा जो है वो कौन सा समास है? तो वो है नय। दोस्तों, हमारी वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें और बताएं हमें हमारे क्वेश्चंस कैसे हैं, और आप लोग भी हमें कमेंट बॉक्स पे आपका जवाब ज़रूर बताएं। बाताबाती पढ़े कौन समास है? बाताबाती जो है वो कौन सा समास है? तो वो है अव्ययीभाव।
देखा देखी होते होते लड़ाई हवे लागल में देखा देखी कौन समास है? तो ये जो आपका देखा देखी है ये कौन सा समास हुआ? तो ये हमारा अव्ययीभाव है। ठीक है दोस्तों, हमारा अगला प्रश्न है, खांची के उनार्थक शब्द हते। खांची जो है उसका उनार्थक शब्द क्या हो जाएगा? तो उसका उनार्थक शब्द हो जाएगा खैचाइल। टांगा शब्द उनार्थक शब्द हते, जो टांगा है उसका उनार्थक शब्द क्या हो जाएगा? टांगाइला। चूका शब्द एक उनार्थक शब्द हते, जो चूका है उसका उनार्थक शब्द क्या हो जाएगा? वो हो जाएगा हमारा चुकरी। ई हमर घरे हकै बाइके हमर शब्द छाटा टके, तो ये क्या हो जाएगा? ये है हमारा विशेषण। ई घर हमर हकै ई बाइके ई कही के, ठीक है, तो ई कही है तो क्या हो जाएगा? ये सर्वनामिक विशेषण। ठीक है दोस्तों, तो आज के लिए इतना ही, फिर हम मिलेंगे हमारे अगले वीडियो में। धन्यवाद।